बैंक निफ्टी में ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल है जहां से हमें काफ़ी बढ़िया सा सीई साइड का प्रॉफिट देखने मिल सकता है एंड ऐसी कौन सी जगह है ना जहां पे पी साइड का भी प्रॉफिट जनरेट हो सकता है, दोनों के बारे में हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल था 51,600 का, अगर आप ध्यान से देखते हो तो लगभग वो टारगेट हमारा अचीव यहाँ पे हो चुका है। 51,560 के आसपास का कुछ हाई इसने लगा दिया है, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ से मार्केट को ऊपर जाने के लिए रेडी होना है या फिर यहाँ से मार्केट को नीचे आने के लिए रेडी होना है, आप क्या लगता है कि इस डायरेक्शन में मार्केट जा सकता है, उसके पीछे का लॉजिक क्या होने वाला है, हर एक चीज़ के बारे में हम देखने वाले हैं। उसके साथ में जैसे अगर आप देखोगे तो मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो ओवरऑल एक नेगेटिव सेंटीमेंट है। अब उसके साथ में अगर मार्केट को ऐसे नीचे जाना है तो 51,345 का एक इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। अगर इसके नीचे मार्केट निकलने की कोशिश करता है तो जाकर के हम 51,200 एंड 51,288 ये दोनों लेवल्स के लिए वहाँ पे जा सकते हैं। मतलब कि निफ्टी बैंक में level number one and level number two ये दोनों हमारे अचीव हो सकते हैं। अब उसी के साथ में जो भी लाइव मार्केट के अपडेट्स होते हैं वो टोटली फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में आपको मिलते रहते हैं। तो अगर आपने फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइनिंग नहीं किया तो यहाँ पे आकर के आप ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल कौन से होते हैं, इंपॉर्टेंट जैकपॉट लेवल कौन सा होता है, हर एक चीज़ का अपडेट आपको वहाँ पे मिलते रहता है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन सी थी, कौन सी डायरेक्शन से हमने एंट्री किया था, कौन से लेवल से हमने एंट्री प्लान वहाँ पे किया था, हर एक चीज़ के बारे में हम सोचने की कोशिश करेंगे। जो क्विक एंट्री होने वाली है वो कौन से लेवल से होगी, सबसे पहले तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन देखते हैं कि जो क्विक एंट्री होने वाली है वो कौन से लेवल से रहेगी। तो अभी के हिसाब से अगर क्विक एंट्री की बात किया जाए तो अगर आप देखोगे तो ये लेवल्स काफ़ी बढ़िया है। तो मतलब ये जो सपोर्ट जोन है यहाँ पे एक सपोर्ट जोन निकलेगा, नहीं यहाँ पे कहीं ना कहीं एक सपोर्ट जोन निकलेगा। तो मार्केट को अगर आना है तो मार्केट को क्या करना चाहिए, वो लगभग 51,460 पे अगर आपको मिलता है तब जाकर के यहाँ से एक अपर साइड का लेवल प्लानिंग आप कर सकते हो। अगर यहाँ से आपको अपर साइड का लेवल प्लानिंग करना है तो 51,500 एंड 51,510 ये दोनों लेवल्स आपके लिए वहाँ पे निकल के आ सकते हैं। अगर आपको डाउनफॉल से होते हुए मार्केट एक अपर साइड का मोमेंटम दिला रहा है तब की बात मैं कर रहा हूँ, मतलब तब जाकर के आपका काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट वहाँ पे जनरेट हो सकता है अगर एक बाउंस बैक हमें मिलता है तो। अब ये जो बाउंस बैक है इसके टारगेट कहाँ पे रहेंगे, तो जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे जो बड़ा टारगेट आपके लिए निकल के आएगा 51,565, ठीक है, इस पे भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसके ऊपर आपको फोकस रखना पड़ेगा। अब उसके बाद में जो सेकंड चीज़ है कि जो निगेटिव साइड ट्रेड लेवल रहेगा वो यहाँ पे रहेगा 51,510 से लेकर के 51,515 के बीच में। अगर यहाँ से आपको निगेटिविटी सेटअप दिखाई देता है मार्केट्स में तब जाकर के हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, एक डाउनफॉल के बारे में सोच सकते हैं, यानी कि डाउनफॉल के बारे में एक्सपेक्टेशन वहाँ पे कर सकते हैं। अब ये डाउनफॉल अगर होना चाहता है तो ये कितना डाउनफॉल हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या रहेगा, डाउनफॉल अगर जाना चाहते हैं मार्केट तो कहाँ तक जाएगा उसके बारे में भी देखेंगे। अब उसी के साथ साथ यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो हमारे लेवल से प्रॉपरली यहाँ से देखिएगा मार्केट ने रेजिस्टेंस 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 एंड यहाँ पे भी रेजिस्टेंस लेकर के वापस मार्केट ऊपर जा रहा है। इस रेजिस्टेंस को मार्केट यहाँ पे ब्रेक कर चुका है। अब मार्केट 51,400 वाले लेवल से लेकर के 51,440 वाले लेवल्स के आसपास अगर आपको मिल जाता है तो हम यहाँ से एक अपर साइड का प्लानिंग कर सकते हैं जो आपको 51,760 से लेकर के 51,800 वाले दोनों के दोनों लेवल टारगेट दिला सकता है। लेकिन ये तब पॉसिबल होगा जब निफ्टी बैंक ये दोनों लेवल्स के हिसाब से वहाँ पे काम करेंगे तब। एंड एक कल की वीडियो में मैंने आपको एक और चीज़ समझाई थी एंड वो कौन सी थी वो भी हम एक बार देख लेते हैं। तो मैंने आपको वहाँ पे एक चीज़ समझाई थी कि जो 90 एंड 10 वाला सेटअप काम करते हैं तो वो कैसे काम कर रहा था अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक फाइनल अपडेट होता है 10 वाला एंड यहाँ पे भी अगर आप देखते हो यहाँ पे भी एक फाइनल अपडेट होता है 10 वाला। तो उसके हिसाब से मार्केट ने काफ़ी बढ़िया से डाउनफॉल का मोमेंटम किया था एंड मार्केट ने काफ़ी बढ़िया से अपर साइड का भी मोमेंटम किया था। उसके बाद में अब मार्केट यहाँ पे क्या करने के बारे में सोच रहा है, मार्केट का सेंटीमेंट क्या है, क्या मार्केट ऐसे निगेटिव होना चाहता है या फिर मार्केट ऐसे पॉजिटिव होना चाहता है, उसके बारे में हम देखेंगे। एंड जो लेवल इंपॉर्टेंट है उसके बारे में भी हम यहाँ पे ऑलरेडी बात कर चुके हैं। इसी के साथ में अगर हम यहाँ पे देखें कि जो डेली में है तो डेली में हमें क्या समझ में आ रहा है, तो डेली में तो एक चीज़ कंफर्मेशन है यहाँ पे कि जो कंफर्मेशन है वो यहाँ पे कंफ्यूजन वाली है, ठीक है। तो कंफर्मेशन जो है वो कंफ्यूजन वाली है एंड वही कंफ्यूजन वाले मोमेंटम को अगर हमें यहाँ पे अवॉइड करना है तो हमें क्या करना होगा, हमें थोड़ा सा मार्केट को ऑब्जर्व करना होगा, मार्केट के सेंटिमेंट को हमें समझना पड़ेगा। जब तक हम मार्केट के सेंटिमेंट जो होता है ना, मार्केट का सेंटिमेंट, जब तक हम उसे नहीं समझ पाते तब तक मार्केट के अंदर सीई साइड में जाना है या फिर मार्केट के अंदर पीई साइड में जाना है, ये आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। एक बात समझ गई, सीई साइड का एंट्री लेना कब है एंड पीई साइड का एंट्री लेना कब है, ये तभी समझ में आएगा जब मार्केट का सेंटिमेंट आप समझ पाओगे। और सेंटिमेंट अगर समझ जाते हो तो काफ़ी बढ़िया आपके लिए ये सब चीज़ें हो सकती है, आसानी हो सकती है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखते हो तो जो एच डी एफ सी है ना वो क्या कर रहा था, 1657 का उसके लिए बेचारे के लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर वो इस लेवल्स को ब्रेक डाउन कर देता है तो कहीं ना कहीं अपना बड़ा टारगेट 1640 से लेकर के 1644 के बीच में आपका हो सकता है डाउनफॉल वाला टारगेट। अब ये टारगेट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाएगी क्योंकि अगर bank Nifty H D F C bank अगर साथ में नीचे आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी को भी वो खींच करके नीचे लेकर के आ सकते हैं। अब इसके सपोर्ट में हमें कौन चाहिए, अगर टीवी पे जो दिखाया जाता है, मतलब जनरली जो हम न्यूज़ के अंदर देखते हैं, अगर वो निगेटिव न्यूज़ भी निगेटिव यहाँ पे रही तो ओवरऑल न्यूज़ सेंटीमेंट क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। और जैसे ही ओवरऑल सेंटीमेंट ही निगेटिव हो जाता है मार्केट्स के अंदर, तो कहीं ना कहीं मार्केट को डाउनफॉल करने के लिए कोई नहीं रोक सकता है, मार्केट बहुत तेज़ी से डाउनफॉल यहाँ पे करता रहता है। ठीक है, तो I hope अभी आपको इतनी बात समझ चुकी होगी। अब इसके अलावा मार्केट के अंदर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें कौन सी होती है वो भी हम देखेंगे। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ों की अगर हम बात करें हैं अपर साइड के लिए, तो 1647 से लेकर के 1651 ये लेवल्स इंपॉर्टेंट रहेंगे अपर साइड के लिए। और अगर आपको यहाँ पे ये लेवल्स में एंट्री मिलती है बाइंग साइड में, तो क्या पे टारगेट हो सकते हैं, तो sixteen six hundred and six one six six eight, one thousand six hundred and sixty eight के आसपास के टारगेट वहाँ पे कंसिडर किया जा सकता है। स्टॉप लॉस जैसा आपको चाहिए दो पॉइंट चार पॉइंट जो आपको अच्छा लगता है उस हिसाब से आप वहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। और बैंक निफ्टी का तो मैंने आपको ऑलरेडी बता के रखा हुआ है। तो जो फिन निफ्टी है, फिन निफ्टी के लिए भी अभी इंपॉर्टेंट है 23,425। अगर ये इस लेवल्स को ब्रेक कर देता है, इस लेवल्स के ऊपर अगर कंटिन्यूसली सस्टेनेबिलिटी दिखाता है, तो 23,460 से लेकर के 23,488 ये दोनों टारगेट भी हमें वहाँ पे अचीव होते हुए दिख सकते हैं। तो इन दोनों पे आपको ध्यान रखना है, इन दोनों पे आपको फोकस रखना है कि फिन निफ्टी में अपर साइड में अगर हमें जाना है तो ये वाले लेवल्स हमारे पास इंपॉर्टेंट हो गए। ऊपर साइड में जाने के लिए हम उस लेवल्स के जो है वहाँ पे बेनिफिट यूज़ कर सकते हैं, या फिर उसका जो है यहाँ पे प्रॉफिट के हिसाब से उस लेवल्स को हम वहाँ पे डेफिनेटली देख सकते हैं। और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेगी बैंक निफ्टी से रिलेटेड, अगले वीडियो में आपको निफ्टी के बारे में भी बताने वाला हूँ कि निफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, कौन से कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होती है, सब चीज़ों का लाइव मार्केट का एडवांस अपडेट अगर आपको चाहिए तो आप हमारा प्रीमियम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये हमारा टोटली टोटली फ्री वाला चैनल है, यहाँ पे भी आकर के आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ से आप आसानी से प्रीमियम ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हो। ओके।